जब किसी चालक से तार से विद्युत धारा प्रवाहित होता है तो गतिशील कण होते हैं। यानी क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि यदि हम किसी वायर से, इलेक्ट्रिक वायर से करंट फ्लो कराएंगे तो उसमें क्या मूव करता है। तो मैंने पहले ही बता दिया क्या है कि जब भी करंट का फ्लो होता है वो सिर्फ और सिर्फ किसके मूवमेंट के कारण होता है, इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट के कारण होता है। The flow of current is only due to electron. ये आप लोग ध्यान रखिएगा, किसी भी विद्युत परिपथ में जो विद्युत धारा का बहाव है वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट या इलेक्ट्रॉन के गतिशील होने के कारण ही होता है। तो इसलिए हमारा यहाँ ऑप्शन क्या हो जाएगा, परमाणु, ion, proton, electron, option D electron. ठीक है बच्चों, आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है। एसआई मतलब सिस्टम इंटरनेशनल। आवेश मीन्स क्या होता है बच्चों, चार्ज। आवेश को इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं, चार्ज। तो चार्ज का एसआई मतलब क्या होता है, हम लोग जानते हैं चार्ज का एसआई मतलब क्या होता है, कूलम। तो option A volt, option B ohm, option C joule, option D coulomb. तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी कूलम। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है कि सेल के विद्युत वाहक बल का मात्रक क्या होता है। तो देखिए, विद्युत वाहक बल वास्तव में क्या होता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। ठीक है, तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स का भी मात्रक वही होता है जो मात्रक होता है पोटेंशियल का या विभव का या विभवांतर का। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, वोल्ट, यानी option A ohm, option B volt, option C ampere, option D coulomb. तो क्या हो जाएगा, वोल्ट। तो यहाँ से हम लोगों ने क्या सीखा बच्चों कि वोल्ट जो है ये विभव का भी मात्रक है, विभवांतर का भी मात्रक है और इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स का भी मात्रक है। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है, देख लेते हैं अगला प्रश्न। 12 वोल्ट विभवांतर दो बिंदुओं के बीच दो कूलम आवेश को ले जाने में कार्य होता है, कितना कार्य करना पड़ेगा, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। 12 वोल्ट यानी अगर हम यहाँ पे अगर ले लें एक पॉइंट और एक पॉइंट लें यहाँ पे, ठीक है, ये पॉइंट हो गया ए और ये पॉइंट हो गया बी। अब क्वेश्चन है कि ये दोनों के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है V A minus V B या V B minus V B, ये कितना है, ये है 12 वोल्ट। और हम लोग एक चार्ज को ले जा रहे हैं, किस चीज़ को ले जा रहे हैं, चार्ज को ले जा रहे हैं। ए से बी की तरफ हम लोग एक चार्ज को ले जा रहे हैं और इस चार्ज का वैल्यू कितना है, 2 कूलम है। तो हमसे पूछा जा रहा है आप बताइए हमको कितना वर्क डन करना पड़-, पड़ेगा, यही ना क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो वर्क डन हो जाएगा बच्चों, जो वर्क डन होगा ये वर्क डन होता है यही पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर्ड हो जाता है और इस टाइम पोटेंशियल के रूप में स्टोर्ड हो जाता है। तो वर्क डन हो, हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा बच्चों, वर्क डन, वर्क डन हो जाएगा चार्ज इंटू पोटेंशियल डिफरेंस। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, 12 वोल्ट है ना, चार्ज है 2, तो कितना हो जाएगा हमारा 2 इंटू ट्वेल्व, आंसर कितना हो जाएगा 24 जूल। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, 24 जूल। समझ गए ना।
आइए इसको थोड़ा और देख लेते हैं अच्छे से। क्वेश्चन है कि 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलम आवेश को ले जाने में कार्य किया जाता है, तो वर्क डन क्या होता है? क्यू इंटू डेल वी, यही ना होता है। तो हमारा यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस विभवांतर कितना दिया हुआ है? 12, और ये दो, तो बारह गुने दो चौबीस। ओके, आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या है। ये काफ़ी हल्का क्वेश्चन है। प्रतिरोध मीन्स क्या है? रेजिस्टेंस। और हम लोग जानते हैं रेजिस्टेंस का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जूल, एम्पियर, वाट, ओम। तो इसका आंसर हो जाएगा ओम। ठीक है, और जूल किस चीज़ का मात्रक होता है? आप लोग जानते हैं जूल ऊर्जा का मात्रक है, एम्पियर करंट का मात्रक है, और वाट पोटेंशियल का मात्रक है या पोटेंशियल डिफरेंस का मात्रक है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स का मात्रक। हिंदी में बोले तो वाट विभव का मात्रक भी हो सकता है, विभवांतर का मात्रक भी हो सकता है, और इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स यानी विद्युत वाहक बल का भी मात्रक हो सकता है। आइए बच्चों अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है विद्युत शक्ति का मात्रक क्या है? विद्युत शक्ति मतलब इलेक्ट्रिक पावर। तो इलेक्ट्रिक पावर को हम लोग किस चीज़ में नापते हैं बच्चों? वाट में नापते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, वाट। आइए अब इसका कंसेप्ट समझ लें कि बाकी जो चार ऑप्शन है उससे हम लोग क्या सीखते हैं। एम्पियर किस चीज़ का मात्रक है? करंट का मात्रक है, यानी विद्युत, बोलिए किस चीज़ का? विद्युत धारा का। वोल्ट किस चीज़ का मात्रक है? अभी बताएं आप लोगों को, विभव, विभवांतर या विद्युत वाहक बल। और ओम किस चीज़ का मात्रक है? ये भी हम लोगों ने अभी देखा था। ओम किस चीज़ का मात्रक है? विद्युत प्रतिरोध, प्रतिरोध का मात्रक है। ठीक है बच्चों, हमारा अगला प्रश्न क्या है? हमारा अगला प्रश्न है बच्चों, बहुत आसान प्रश्न है, विभव का मात्रक क्या है? एम्पियर, वोल्ट, ओम और वाट, ये सब डिस्कस कर चुके हैं, तो अब आप लोग आसानी से बोल सकते हैं कि विभव का मात्रक होता है वोल्ट। क्लियर है बच्चों? आइए अब हम अपना अगला प्रश्न देख लेते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या है? देखिए अगला प्रश्न आ गया कि विद्युत धारा का मात्रक बताइए। विद्युत धारा का मात्रक, तो विद्युत धारा मतलब क्या हो गया बच्चों? तो विद्युत धारा मतलब हो गया Electric Current. और हम लोग सभी को जानते हैं कि Electric Current को हम लोग मेजर करते हैं किस चीज़ में? एम्पियर में। Option A watt, option B volt, option C ohm, option D ampere. तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Ampere. Ampere is the SI unit of electric current, अर्थात विद्युत धारा का जो मात्रक है वो क्या होगा? एम्पियर होगा। क्लियर है? आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर हमसे पूछा गया कि विद्युत प्रतिरोध का मात्रक बताइए। ठीक है, तो हम लोग जानते हैं कि विद्युत प्रतिरोध यानी कि इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का मात्रक क्या होता है? ओम। क्या होता है बच्चों? ओम, ओ एच, ओम। देखिए यहाँ ऑप्शन में क्या है? एम्पियर, वोल्ट, ओम, वाट, तो सी हो जाएगा ओम। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है वोल्ट एम्पियर प्रदर्शित करता है। वोल्ट एम्पियर से हम लोग क्या समझेंगे? तो आइए इस चीज़ को हम लोग समझें ये क्या कह रहा है। अगर हम लोग बात करेंगे कभी भी किस चीज़ की? V is equal to I R. अगर हम लोग बात करेंगे क्या बच्चों, ओम्स लॉ की हम लोग बात करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, V is equal to I R, है ना। तो यहाँ पे आर क्या हो जाएगा हमारे पास, V by I. R क्या हो गया, V by I हो गया ना बच्चों। तो आर क्या हो जाएगा, V by I. V यहाँ पे क्या हो गया, वोल्ट, V हो गया वोल्ट, और आई क्या हो गया बच्चों, एम्पियर, ठीक है, होगा ना। ये जो वोल्ट होगा ये V का ऐसा यूनिट है, और एम्पियर जो है ये किस चीज़ का ऐसा यूनिट है, करंट का। तो आ गया ना वोल्ट बाई एम्पियर। तो वोल्ट बाई एम्पियर किस चीज़ को डिनोट किया, आर को, यानी प्रतिरोध को। तो यहाँ पे आंसर देखिए तो क्या बता रहा है, वोल्ट बाई एम्पियर प्रदर्शित करता है एम्पियर, वोल्ट, ओम, वाट। तो रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस का ऐसा यूनिट हम लोग क्या जानते हैं, ओम होता है ना, तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, ओम। क्लियर है, ये अच्छा प्रश्न था, आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है। आइए अगला प्रश्न बहुत अच्छा है, निम्न में कौन सा अर्धचालक नहीं है। अर्धचालक मतलब सेमीकंडक्टर, अर्धचालक मतलब बच्चों सेमीकंडक्टर, ठीक है। अब सेमीकंडक्टर का मतलब क्या होता है, तो आइए इसका कंसेप्ट समझ लेते हैं। कंसेप्ट यहाँ में दो चीज़ है, एक तो होता है कंडक्टर, ठीक है, दूसरा होता है इंसुलेटर, ठीक है बच्चों, और तीसरा होता है सेमीकंडक्टर। कंडक्टर वो होता है जो अपने थ्रू विद्युत धारा को आसानी से फ्लो करने दे बिना किसी रुकावट के। इंसुलेटर वो होता है जो अपने थ्रू विद्युत धारा को फ्लो ही नहीं करने देगा। और सेमीकंडक्टर वो होता है जो किसी पार्टिकुलर कंडक्ट पार्टिकुलर कंडीशन में उसके थ्रू Electric Current का फ्लो होगा, ठीक है। तो निम्न में से कौन अर्धचालक नहीं है, पूछ रहा है कि इसमें से सेमीकंडक्टर कौन नहीं है, सिलिकॉन, जर्मेनियम, पारा, कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पारा। पारा को हम लोग किस चीज़ से डिनोट करते हैं, एच एच जी से। इसका पूरा नाम है हाइड्रागाइरम। क्या नाम है, हाइड्रागाइरम। और प्रेशर को मेजर करने में हम लोग बैरोमीटर में इसी पारे का यूज करते हैं, ठीक है बच्चों। तो पारा अर्धचालक नहीं है, आप लोग को ध्यान रखना है कि सिलिकॉन और जर्मेनियम अर्धचालक होते हैं। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारा अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न वही है, रिपीटिशन है, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है। अब हम लोग आसानी से मालूम है हम लोग को विद्युत धारा का मतलब क्या होता है, एम्पियर। विद्युत धारा का मतलब होता है एम्पियर, ठीक है ना बच्चों। तो देखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन हो जाएगा डी, ठीक है। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारा अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है। ये भी मैं बता चुका हूँ, विभवांतर का एसआई मतलब क्या होता है बच्चों, वोल्ट। विभवांतर हो या विभव हो या विद्युत वाहक बल हो, सब का एसआई मात्रक क्या होगा, वोल्ट। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, डी, वोल्ट।